जी नमस्कार सभी को। राजस्थान पुलिस के कांस्टेबल एग्जाम और दिसंबर में होने वाले पशु परिचर कांस्टेबल के बारे में तो अभी अपने ये कहेंगे कि पहले CET के बाद में ही अपने विज्ञप्ति आएगी और नया एग्जाम अपने को पता चलेगा कि कब किस प्रकार से। लेकिन अभी से तैयारी शुरू करना जरूरी है आपके लिए। उसका बड़ा कारण ये है कि आपके प्रतिद्वंदी एक अच्छी तैयारी के साथ में जैसे जैसे CET अपना होता जा रहा है, आपके प्रतिद्वंदी एक स्ट्रोंग रूप में एक ज़बरदस्त तरीके से तैयारी के साथ में आगे आते जा रहे हैं। इसलिए विज्ञप्ति आने के बाद में अगर आप तैयारी शुरू करते हैं तो ये एक अच्छा डिसीजन नहीं होता। आपको पहले से ही अपनी प्लानिंग माइंड में सेट करना होता है, आपको करना क्या है, किस एग्जाम की तैयारी करनी है, उसको देखते हुए अपने को अभी से शुरुआत करना होगा। यहाँ हम दो एग्जाम बड़े लेके चल रहे हैं, पशु परिचर जो कि दिसंबर में एग्जाम होना फाइनल है, और इसी प्रकार से राजस्थान पुलिस की अगर हम बात करते हैं तो देखो दोनों में सबसे बड़ा कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन जो आपके लिए रहता है, वो सबसे बड़ा जो क्वेश्चन बार बार पूछते हैं वो ये कि कांस्टेबल वाले विद्यार्थी तो गणित पढ़ते नहीं है, केवल रीजनिंग के माध्यम से चल निकलते हैं। और आपने देखा होगा कि अगर पिछला एग्जाम दिया या इससे पहले आपने एग्जाम दिए तो आप अगर सिर्फ रीजनिंग पढ़ के जाते हैं तो एक बहुत बड़ी चोट होती है। तब जब आप पेपर ओपन करते हैं और उसमें आपके गणित के प्रश्नों की संख्या दिखाई देती है, और वो भी थोड़ी ना आते हुए एक अच्छी संख्या पंद्रह से बीस परसेंट जब आपको गणित के मिल जाए तो आपको टेंशन तो होना बहुत बड़ी बात हो जाती है, जरूरी है, क्योंकि आपने तो गणित को पढ़ा भी नहीं था, आप तो रीजनिंग के अकॉर्डिंग तैयारी कर रहे थे, लेकिन पता चला कि गणित के क्वेश्चन आ रहे हैं और गणित सामान्य जब तक आप पढ़ते नहीं, जब तक आप तैयारी नहीं करती, आपकी अच्छी तैयारी होती नहीं है गणित के अंदर। तो पहला प्रश्न तो ये है कि कांस्टेबल के विद्यार्थी भी रीजनिंग के साथ साथ गणित को तैयार करना शुरू कर दीजिए। अब गणित बिना सिलेबस के पहली बात तो, और फिर ऊपर से टॉपिक कौन से, ये दूसरा क्वेश्चन है, उसका समाधान भी अपने आज की इस क्लास में बताएंगे। और इसी प्रकार से पशु परिचर वाले विद्यार्थियों के लिए समस्या क्या कि उनके लिए तो केवल और केवल दसवीं क्लास की गणित लिखी है, इस सामान्य गणित में पढ़ना क्या है ये कौन बताएगा, है ना। तो उसका जवाब अपने पास में है। हमें क्या पढ़ना है, क्या हमें रीजनिंग पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए, गणित पढ़ें तो कौन कौन से टॉपिक पढ़ेंगे, हमारा एग्जाम किस प्रकार से हो सकता है, कितने प्रश्न लेके आ सकते हैं, ऐसे कुछ प्रश्नों को लेके अपने आज की क्लास में शुरुआत करेंगे। और सबसे बड़ी बात है, हम हमारी रणनीति कैसे बनाएं, कब हम किस प्रकार से नई क्लासेस की शुरुआत कर सकते हैं या करेंगे, इन सब बातों को लेते हुए अपने आज की इस क्लास के अंदर चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले पिछले हुए एग्जाम कांस्टेबल को देखते हैं। लास्ट जो कांस्टेबल का एग्जाम जून 2024 के अंदर हुआ था, विज्ञप्ति 2023 में आई थी, उसके अंदर क्या कुछ रहा था, गणित का कितना रोल रहा है अपने पास में और उसका सिलेबस पैटर्न क्या था, एक बार देख लेते हैं, ताकि आगे आने वाले, क्योंकि जब तक हम पीछे इतिहास को जाके किसी एग्जाम का नहीं देखते, हम आगे आने वाले एग्जाम के लिए रणनीति नहीं बना सकते अच्छे से। इसलिए किसी भी एग्जाम की तैयारी करो, अब तक उस एग्जाम में क्या हुआ, उसकी विज्ञप्ति क्या रही थी, उसका सिलेबस क्या रहा था, विज्ञप्ति से पेपर के बीच में समय कितना रहा था, कौन सा बोर्ड पेपर ले रहा है, ये सब बातें अपने को पहले से पता होनी जरूरी है, तभी हमें हम एक अच्छी रणनीति बना सकते हैं आगामी होने वाले एग्जाम के लिए। तो सबसे पहले हम देखते हैं क्या कुछ है। देखो पहला पार्ट अपने पास में तीन पार्ट है आपके कांस्टेबल के एग्जाम के अंदर। पहले पार्ट के अंदर तार्किक विवेचना योग्यता यानी रीजनिंग और कंप्यूटर, दो ही बातें लिखी, रीजनिंग और कंप्यूटर। और आपके पास में देखिएगा डेढ़ सौ प्रश्नों में से साठ परसेंट सबसे बड़ा रोल आपको दिखाई देता दिखाई दे रहा है कि रीजनिंग और कंप्यूटर का सबसे बड़ा रोल है, लेकिन वास्तव में यहाँ पर कंप्यूटर का नहीं, रीजनिंग का सबसे बड़ा रोल है। तो अगर रीजनिंग के प्रश्नों की बात करता हूं मैं, और अब रीजनिंग अकेला नहीं पढ़ेंगे, रीजनिंग को मैथ के साथ पढ़ो। मैथ और रीजनिंग दोनों का रोल अगर हम यहाँ से देखते हैं तो 40 से 45 परसेंट आपके हाथ में आते हैं इन दोनों सब्जेक्ट से। और किसी एग्जाम के अंदर एक कितना बड़ा रोल रखता है 40 से 45 परसेंट, ये आप अच्छे से जानते हैं। तो मैथ और रीजनिंग के प्रश्नों का वेटेज जो है वो सबसे बड़ा रहता है कांस्टेबल के एग्जाम के अंदर। उसके बाद में अगर आप देखेंगे सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, सामान्य समसामयिकी की बात कर लेते हैं, फिर ये महिलाओं और बच्चों के अधिकारों उनके राजस्थान सरकार द्वारा प्रचलित सरकारी योजनाएं, संस्थाओं के संबंध में जानकारी, जीके का जो भी पोर्शन एक्स वाई जेड, सामान्य विज्ञान भी इसके अंदर शामिल है। पैंतालीस क्वेश्चन पैंतालीस अंक, एक पर्सन एक नंबर का अपने पास में। और उस पीछे बचे हुए पैंतालीस राजस्थान जीके के हिस्ट्री, कल्चर, ज्योग्राफी और पॉलिटी, इकोनॉमिक्स से संबंधित अपने पास में पैंतालीस क्वेश्चन। इस प्रकार से डेढ़ सौ क्वेश्चन डेढ़ सौ अंक। लेकिन हमारा बाकी सब्जेक्ट पे किसी प्रकार का कोई ध्यान नहीं, बाकी सब्जेक्ट पे ज्यादा बड़ी बातचीत करेंगे नहीं। हम ये कहना चाहेंगे कि सिलेबस आपका अच्छा बना होता है, बड़ा व्यवस्थित तरीके से बना होता है, जिसके अंदर रीजनिंग तो है, पर रीजनिंग में क्या पढ़ना है और गणित कितना पढ़ना है, इस पे हम आज बात करेंगे। 2024 में एक एग्जाम हो चुका है और 2024 में CET एग्जाम होने के बाद पूरा पूरा चांस है कि 2024 जाते जाते आपको एक बार और विज्ञप्ति कांस्टेबल की दिखाई दे अपने को। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी क्रम में अब बात करते हैं कि पशु परिचर, इसकी तो विज्ञप्ति आप तो इसका तो पेपर है आगामी होने वाला दिसंबर एग्जाम के अंदर तारीख दे रखी है। चार अलग अलग पारियों में सबसे ज्यादा फॉर्म भरे गए हैं इस विज्ञप्ति के अंदर, इस फॉर्म के अंदर, और आपके लिए एक सबसे बड़ी चुनौती है क्योंकि हर वो प्रतिद्वंदी जो CET के अंदर नहीं था या CET क्वालिफाई नहीं कर पाया था 2022, वो सारे प्रतिद्वंदी आपके पशु परिचर एग्जाम में आपके सामने हैं। तो एक छोटा एग्जाम नहीं कहेंगे, एक जबरदस्त और एक बड़े एग्जाम के रूप में आपके पास में ये एग्जाम है। तो इसके अंदर अपने को कैसे और किस प्रकार से करना है वो देखिएगा अपने को। सबसे पहले हम बात करते हैं कि सिलेबस के अगर हम देखें तो सिलेबस के अंदर हमारे जो देर है 105 परसेंट अपने पास में भाग ए के अंदर है और 45 परसेंट भाग ब है, जो कि आपके एग्रीकल्चर से या पशु परिचय से रिलेटेड अपने पास में एग्रीकल्चर सब्जेक्ट विषय वाला पार्ट है अपने पास में। फिलहाल मैं जीके के बारे में बात करने जा रहा हूँ। भाग ए 105 परसेंट। अब उस 105 प्रश्नों के लिए अपने पास देखो क्या लिखा हुआ मिला था सिलेबस के अंदर। सिर्फ लिखा है कि राजस्थान राज्य के विशेष संदर्भ के अंदर माध्यमिक स्तर के सामान्य ज्ञान, जिसमें दैनिक विज्ञान, गणित, केवल इतना लिखा हुआ है अपने को। सामाजिक अध्ययन, भूगोल, इतिहास, संस्कृति, कला संस्कृति, सामयिकी और सभी प्रकार के वस्तुनिष्ठ प्रश्न। अब उस प्रकार के अपने बात करें तो हमारे पास तो केवल और केवल गणित। अब इतना लिखने से क्या गणित पढ़ना है, और पढ़ना है तो कितना पढ़ना है, कौन कौन से टॉपिक पढ़ना है, किन टॉपिक को प्राथमिकता में रखना है, किन्हें हल्के से पढ़ना है, ये सब बातें अपने करने वाले हैं। तो गणित और रीजनिंग दोनों ही विषय, रीजनिंग तो पशु परिचर में कहूंगा कि चलो नहीं दे रखा, लेकिन कांस्टेबल विद्यार्थियों के लिए पढ़ना जरूरी है। गणित दोनों ही विद्यार्थियों के लिए पढ़ना है, बिना सिलेबस के, बिना टॉपिक दिए हुए।
सिलेबस तो चलो नहीं मेंशन कर दिया नाम, लेकिन टॉपिक नहीं है, लेकिन आपको ही ढूंढना है, आपकी ही समझ बनानी है और उस समझ बनाने में मैं आपकी हेल्प करूंगा। तो गणित में क्या पढ़ेंगे ये अपने बता देते हैं। <clears throat> दोनों ही कोर्स के अंदर, कांस्टेबल में और पशु परिचर में, दोनों का कॉम्बो बैच भी होगा अपने पास में। अलग अलग लेना चाहें तो आप अलग अलग भी परचेज कर सकते हैं अपने पास में। कांस्टेबल में गणित और रीजनिंग दोनों करवाएंगे, पशु परिचर में केवल और केवल गणित। नया लाइव बैच शुरू करें सोलह तारीख से, अपने टाइमिंग है वो TELEGRAM पर मैं आपके सामने शेयर कर दूंगा। आइए टॉपिक कौन कौन से बने रहेंगे उसके बारे में अपने बात करते हैं। टॉपिक की बात करें तो सबसे पहले संख्या पत्ती अपने पास में, संख्या पत्ती के बाद में दशमलव भिन्न, सरलीकरण पढ़ना जरूरी है क्योंकि सामान्य दो हज़ार चौबीस के अंदर हुए अधीनस्थ बोर्ड के एग्जाम ने जिनके सिलेबस में कुछ लिखा है तब भी नहीं लिखा है, तो सरलीकरण पर आधारित एक दो क्वेश्चन अपने बीच में आ ही रहे हैं अपने पास में, जिसमें हम वर्ग वर्गमूल पढ़ेंगे, घन घनमूल पढ़ेंगे और घातांक और करणी को भी तैयार करेंगे अपने पास में। उसके बाद में प्रतिशत टॉपिक पढ़ेंगे, फिर अनुपात और समानुपात, अर्थमेटिक्स, अर्थमेटिक्स लगभग पूरा पढ़ेंगे अपने, प्रतिशत, अनुपात, समानुपात, औसत, लाभ हानि, बट्टा, एक एक नियम, सरल ब्याज, चक्रवर्ती ब्याज, साझा, समय चाल दूरी, समय और कार्य कार्य। लेकिन एडवांस के अंदर अगर हम बात करें बड़े रूप में अपने दो टॉपिक और पढ़ेंगे, और वो कौन कौन से, क्षेत्रफल और परिमाप, क्षेत्रफल और आयतन यानी टू डी और थ्री डी, ये दोनों टॉपिक हमें तैयार करने होंगे क्योंकि सामान्य अधीनस्थ बोर्ड हर एग्जाम के अंदर इन प्रश्नों को रख रहा है, भले वो सिलेबस में टॉपिक मेंशन है या जिस प्रकार से आपने अभी देखा पशु परिचर में सिर्फ गणित लिखा है उसमें इस टॉपिक को जरूर शामिल करता है। तो ये इतने सारे टॉपिक अपने अपने मैथमेटिक्स में लाइव के माध्यम से करेंगे। पशु परिचर विद्यार्थियों के लिए लाइव आपके एग्जाम से पहले बहुत शानदार तरीके से अपने कर चुके होंगे, और जो राजस्थान पुलिस की तैयारी करते हैं रीजनिंग तो आपकी कंप्लीट होगी होगी, पर इस रीजनिंग के साथ इतनी सारी गणित भी पढ़ेंगे। तो अगर आप कांस्टेबल के एग्जाम में आते हैं, कोर्स में आते हैं, तो पशु परिचर की गणित अपने आप तैयार हो चुकी होती है क्योंकि ये दोनों में एक जैसे रूप में ही चलेगी अपने पास। यही टॉपिक कांस्टेबल में करवाऊंगा मैं और यही टॉपिक आपने पशु परिचर के एग्जाम में करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका जो रीजनिंग पोर्शन है, रीजनिंग अकॉर्डिंग टू सिलेबस, मैंने टॉपिक यहाँ मेंशन नहीं किए, उसका बड़ा कारण ये था कि मेरा प्रयास ये है कि हम पूरा का पूरा रीजनिंग वर्बल और नॉन वर्बल दोनों ही पढ़ें, क्योंकि रीजनिंग एक अच्छा रोल रखता है कांस्टेबल के एग्जाम में, इसलिए रीजनिंग को पूरा प्रॉपर तरीके से करेंगे। डेमो के तौर पर क्लासेस में इतना ही कहना चाहूँगा कि वो यूट्यूब पर अपने सोलह तारीख से अपने क्लासेस शुरू करेंगे पीवाईक्यू की रीजनिंग की, वहाँ क्लासेस पीवाईक्यू चलता रहेगा, बाकी पेड कोर्स में टॉपिक वाइज एक्सरसाइज के साथ आपकी क्लासेस शुरू कर देंगे। सोलह तारीख से जो अपना कोर्स शुरू होगा उसके अंदर क्या फीचर्स बने रहेंगे उसमें बता देते हैं अपने पास में। सबसे पहले तो लाइव और रिकॉर्डेड क्लासेस आपके पास में रहेगी। कोर्स अपना पूरा का पूरा लाइव है और लाइव होने के बाद में आपके पास क्लासेस क्या होगी, पूरे रूप हमें पूरी की पूरी तरीके से रिकॉर्डेड रूप में आपके पास उपलब्ध होगी, जो आपके एग्जाम तक बने रहेगी। कोर्स की वैलिडिटी आपके एग्जाम होने तक है, जब तक कांस्टेबल का एग्जाम नहीं होता कांस्टेबल का कोर्स आपके पास में, जब तक पशु परिचर का एग्जाम नहीं हो जाता पशु परिचर के कोर्स आपके पास में रहेगा अपने पास में।
क्लासेस की जो भी हम बोर्ड पे पढ़ाते हैं उसकी पीडीएफ आपको उपलब्ध होगी और प्रत्येक दिन का प्रैक्टिस शीट एक्सरसाइज भी आपको उपलब्ध होगा। कैसे? कुछ इस प्रकार से कि जैसे आपकी क्लास लाइव होने के बाद में रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आ जाएगी, वो आपको इस प्रकार से फीचर्स इस प्रकार से दिखाई देगा लैपटॉप में और मोबाइल में ये तीनों ऑप्शन एक दूसरे के सामने होंगे। कोर्स सबसे पहले वीडियो देखने के लिए वॉच कर सकते हैं। उसके बाद में दो पीडीएफ क्यों लगी होती है, पहली पीडीएफ तो होगी जो बोर्ड पैनल वाली पीडीएफ होगी अपने पास में, और सेकंड पीडीएफ क्या होगी, आपकी एक्सरसाइज पीडीएफ होगी जो कि हम करवाते हैं अपने पास में, जो आपको होमवर्क के तौर पर, यानी आपको किसी प्रकार के अतिरिक्त बुक की आवश्यकता नहीं रहेगी, अतिरिक्त किसी प्रकार के प्रश्नों को पढ़ने की आवश्यकता नहीं। प्रतिदिन क्लास के साथ मैं आपको उपलब्ध कराऊंगा, वही क्वेश्चन करने, उन्हीं की प्रैक्टिस करना है अपने को। उसके बाद में जैसे वो पीडीएफ ओपन हो जाती है, आप अगर आप चाहते हैं कि उसका प्रिंट आउट निकालना तो आप निकाल सकते हैं। पीडीएफ को ओपन करके तीन लाइनों को टच करेंगे तो आपके सबसे ऊपर निकल के आएगा ऑप्शन एक्सपोर्ट ऑप्शन। उस ऑप्शन का यूज करेंगे तो वो पीडीएफ वो आपके मोबाइल के अंदर आपके फाइल मैनेजर में सेव हो जाएगी और आप उसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। उसके बाद में अपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी करवाएंगे, टॉपिक वाइज आपको करवाऊंगा, टॉपिक वाइज उसकी पीडीएफ भी उपलब्ध करवाएंगे, बोर्ड पैनल की पीडीएफ भी एप्लीकेशन के अंदर उपलब्ध होगी, क्लासेस यूट्यूब पर चलेगी लेकिन वो व्यवस्थित तरीके से आपको पेड कोर्स में भी उपलब्ध करवाई जाएगी विद पीडीएफ के साथ में रहेगी, क्योंकि ये क्लासेस की पीडीएफ कहीं पे भी शेयर, वाई यूट्यूब की क्लासेस की पीडीएफ मैं कभी भी शेयर नहीं करता, लेकिन आपको पेड कोर्स में आपको उपलब्ध होगी। उसके बाद में आपके जो भी डाउट क्लासेस है वो भी चलेगी और आपके एग्जाम से पहले आपका क्रैश कोर्स भी करेंगे, मैथ का भी और रीजनिंग का, दोनों का क्रैश कोर्स अपने करेंगे। आपके एग्जाम से जस्ट पहले जब आपकी विज्ञप्ति आने के बाद में आपका एग्जाम के लिए महीना या बीस दिन का समय बचेगा, तब हम रिवीजन क्लासेस शुरू करेंगे। टेस्ट सीरीज आपकी शुरू करने जा रहा हूँ, पशु परिचर की भी और कांस्टेबल की, जल्दी मैं अनाउंस कर दूंगा, उसके लिए आपने को थोड़ा सा वेट करना है, मैं अनाउंस कर दूंगा। पहला टॉपिक कंप्लीट हो जाए आपके सभी पार्ट का, मैथ का भी और रीजनिंग का, उसके बाद में टेस्ट सीरीज अपने शुरू कर देंगे ताकि आपका टेस्ट सीरीज भी चलता रहे और टॉपिक आपके कवर होते चले। इस प्रकार से कोर्स के फीचर्स रहेंगे। क्लासेस जो है वो अपने पास में सोलह तारीख से शुरू हो जाएगी। जो विद्यार्थी पहले से किसी कोर्स में जुड़ा है तो इस प्रकार से उनका डिस्काउंट बना रहेगा। CET ग्रेजुएशन वाला सिक्सटी परसेंट कोर्स में डिस्काउंट रहेगा और आप अपने कोर्स को नए कोर्स में मूव कर सकते हैं। CET ट्वेल्थ, एलडीसी, ग्रेजुएशन और जूनियर अकाउंटेंट विद्यार्थियों के लिए अलग अलग डिस्काउंट ऑफर रखा गया है अपने पास में। आप अपने कोर्स को अपने नए इन दोनों कोर्स में से किसी में भी मूव कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात क्या रहेगी, आप अगर आज के दिन में इस कोर्स में जुड़ते हैं तो CET और ग्रेजुएशन के जो प्लस टू और ग्रेजुएशन के जो दोनों के जो क्लासेस हैं वो रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आपको उपलब्ध करवाई जाएगी, क्रैश कोर्स की क्लासेस, ताकि आप एक सीमित से समय में ही आप उनका रिवीजन कर लें। साठ से सत्तर घंटे की सारी क्लासेस हैं। प्लस टू की भी CET का गणित हो जाएगा और प्लस टू के साथ ग्रेजुएशन के CET का भी गणित आपका हो जाएगा। दोनों की गणित आपको फ्री ऑफ कॉस्ट निःशुल्क आपको उपलब्ध करवाई जाएगी। टेस्ट सीरीज जो भी CET की अभी चलेगी उसका मैं अनाउंस करूंगा। वो CET के टेस्ट सीरीज के अंदर मैथ और रीजनिंग दोनों रहेगी। वो टेस्ट सीरीज शुरू करने जा रहे हैं, वो भी मैं जल्दी बता दूंगा और उसके माध्यम से अपने आपको निःशुल्क आपके आपके कोर्स में उपलब्ध हो जाएगी। अलग से आपको यानी CET के लिए अलग से किसी प्रकार की एनर्जी आपको लगाना ही नहीं है, वो मैं खुद आपके कोर्स के अंदर ही पूरा कंप्लीट करवा दूंगा।
तो ये दो आपके पास में कोर्स रहेंगे, दोनों में से जो आपको अच्छा लगता है उसे ज्वाइन कर सकते हैं। तीसरा एक कोर्स रहेगा जिसमें कांस्टेबल और पशु परिचर दोनों का एक कॉम्बो रखा जाएगा, वो अपने मैं जल्दी अपडेट करवा दूंगा। दोनों कोर्स में से आप एक एक कोर्स में अगर दोनों करना चाहते हैं तो वो भी उपलब्ध हो जाएगा, अदरवाइज कांस्टेबल अलग से, पशु परिचर अलग से, दोनों ही कोर्स अपने एग्जाम होने तक आपके पास में रहे। अब उसके जो भी एग्जाम शेड्यूल है या जो क्लासेस शेड्यूल है वो मैं जल्दी आपको अपडेट दे दूंगा। इसके लिए आप सबसे पहले तो अपने Aimers Academy का प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और आज ही अपने ज्वाइन करें उस एप्लीकेशन को। और उस एप्लीकेशन में कुछ फ्री क्लासेस और फ्री मैटर आपको उपलब्ध करवा रखा है, उसको आप यहाँ से निकाल सकते हैं। TELEGRAM चैनल पर आप दो चैनल दिखाई देंगे आपको, Aimers Academy सर्च करेंगे दो आएंगे, मैथ करेंगे तो मेन चैनल आपको उपलब्ध हो जाएगा, उसको आप ज्वाइन कीजिएगा, जिसमें मैं डायरेक्ट आपसे जुड़ा रहता हूँ। किसी प्रकार का अपडेट देना हो तो मैं आप तक पहुंचाता रहता हूँ क्लासेस के माध्यम से, एप्लीकेशन के माध्यम से, कोर्स के माध्यम से, जो भी अपडेट देना हो। और डिस्कशन ग्रुप भी है, इसमें पूरे तरीके से आपके लिए चैट ऑप्शन ओपन रहता है। आपके कोई भी डाउट होते हैं, किसी प्रकार के कोई संशय बना रहता है, आप तुरंत आप इस डिस्कशन ग्रुप में अपना मैसेज छोड़ सकते हैं और आपका समाधान आपको मिलेगा। वो क्वेश्चन मैथ का हो रीजनिंग का, इससे फर्क नहीं पड़ता है। तो ये इस प्रकार से रहेगा। अगर फिर भी किसी प्रकार का कोई डाउट बना रह जाता है, कोई जानकारी रह जा रह जाती है और जो आप जानना चाहते हैं वो मेरे व्यक्तिगत नंबर पे आप मेरे से व्हाट्सएप के माध्यम से प्रयास कीजिएगा कि कॉन्टैक्ट करें। आप व्हाट्सएप मैसेज छोड़िए, आप जो भी जानकारी लेना चाहते हैं आपको उपलब्ध हो जाएगी। यदि आपको लगता है कि नहीं कॉल के माध्यम से करना जरूरी है तो मैं क्लास समय के आगे पीछे समय के आप कॉल कीजिएगा, आपसे कॉल पे भी बात करके आपकी जो भी प्रॉब्लम है उसका समाधान करेंगे। तो ये इस प्रकार से अपना कोर्स शुरू करें, क्लासेस अपने 16 तारीख से शुरू करें, आज ही अपना कोर्स ज्वाइन करें और क्लासेस के साथ में बहुत अच्छे तरीके से पहले दिन से ही अपना पढ़ाई की शुरुआत करें, पहले दिन से ही अपना प्रैक्टिस करना शुरू कर देंगे और आपके एग्जाम तक लगातार हम ये क्लासेस चलाते रहेंगे। टेस्ट सीरीज का मैं जल्दी अनाउंस कर दूंगा। तो अपने मिलते हैं 16 तारीख को एक नई क्लास के साथ, नई शुरुआत के साथ में। जरूर ज्वाइन कीजिएगा अपने इस कोर्स को। आज इतना ही, धन्यवाद।